असलाम लेकुम, इस वीडियो में हम सीखेंगे, Boost app 5 में हम किसरा से Collapse का इस्तेमुल करते हैं इसको कह सकते हैं कि अगर ज्यादा आपके पास Content हो उसको आपने Hide करना या Show करना है तो इसके लिए आप Collapse का जूद कर सकते हैं तरह से करते हैं, अब टेक्टिकली सीखते हैं, यहां पर id को open करते हैं, विजियो studio को, ओके जी यहां पर आते हैं, फाइल, new text file पर click करेंगे, यहां पर आगर इसको save कर लेते हैं मैं फाइल का नाम कुछ भी लिख सकते है यहां पर end पर .html आज में लिखने हैं मैंने फाइल का नाम लिखा है collapse.html इसको मैंने save कर लिया यहां पर html5 का basic code लिखेंगे ओके इसको save करते हैं इस webpage को मैंने save के हुए इस folder में यह इसको मैं open with कर लेता हूँ sorry मैं open with कर लेता हूँ Firefox यहां पर आप टाइटर देख सकते हैं ओके आप boost drive 5 यहां पर इस folder में है किस तरह सी add करेंगे यहां पर आते हैं जी ओके यहां पर head tag में यहां पर ही यहां लिंक tag के जरीए boost drive 5 फोल्डर में जाएंगे enter css folder में css quality 5 को add किया script tag js quality folder js quality file add कर दी लें जी हमारे पास boost drive 5 add हो चुकी है अब यहां पर हम क्या करते हैं एक button में आते हैं button right अब इस button को मैं css के जरीए class देता हूँ class btn btn primary देते हैं okay इसको मैंने save किया यहां पर मैं लिख दता हूँ click here इसको मैं save करता हूँ यहां पर refresh करते हैं यहां पर आप button देख सकते हैं ठीक हो गया अब यहां पर मैं क्या करता हूँ जी एक div tag बनाते हैं जिसमें content लिखा होका div यहां पर मैं p tag के अंदर paragraph tag में content लिखता हूँ आपने क्या करना है content content अगर नहीं मिर रहा तो आप ऐसा करें simple सी बात है अगर आपने demo यहां अभी checking वेदा कर रहे हैं कि content नज़रा रहे हैं तो content add करने के लिए आप simple सी बात है और यहां पर enter press कर दें आगे बास simple सा content आगे जिसको हम अब check कर सकते हैं अगर अपनी मर्जी से आप अड़ करना चाहें तो आप अड़ कर भी सकते हैं ठीक है अब मैं कहता हूं कि यह content क्या हो ना चीए collapse हो जाना collapse हुआ हो यहां पर click करें तो यह show हो जाए यहां पर click करें तो hide हो जाए वह किससे होगा चेक करते हैं आप यहां पर class add करेंग बूस्ट्राप की बूस्ट्राप 5 की class कूंद सी add करनी है collapse right इसको मैं save करता हूं यहां पर आकर refresh करते हैं यह देखें यह collapse हो चुका हो गया content मुझूद है लेकिन वह content यह वाला यह सारा क्या हो गया collapse हो गया हुआ है यह content अब क्या हो गया हो गया है तो इसको show करने के लिए क्या करना पड़ीगा क्योंकि मैंने इस button पर click करने से show करने है तो इस button पर आकर मैं लिखता हूं data bs target इसको save करते हैं यहां पर value भी देनी है यहां पर value देते हैं let's say demo इसको मैं save करता हूं तो यह demo value कहा से यहां से यहां पर ID attribute देता हूं ID यहां पर मैं देख देता हूं demo इसको मैं save करता हूं यहां पर आकर refresh करते हैं नहीं काम करता है क्या वज़ए यहां पर hashtag भी आप लिखना है क्यूंकि ID attribute है यह ID attribute में value दी हुए है ID attribute में जो value देनी उसको पकड़ने के लिए इसको save करते है यहां पर refresh करते है क्लिक किया नहीं काम कर रहा हूं यहां पर आपने ऐसा करने की code यहां पर attribute add कर देनी है कर देना के data अपने यह attribute भी आड़ कर देना है और यहां पर value देनी कॉलैप्स इसको मैं save करता हूं यहां पर आगर refresh करते हैं यहां पर अब क्लिक करते हैं देखते हैं यह देखेंज यह यह शो हो गया यहां पर मैं क्लिक करता हूं तो फाइड हो गया अमेर्द करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए मजदगार साबट हुई होगी और आपने अच्छे से समझा होगा किस तांसी हम क्लैप्स का यूज़ कर सकते हैं इसके लावा मजीद भी हम क्लैप्स का यूज़ कर सकते हैं क्लैप्स में मजीद क्लासिज वह जिसना हम काड की जो क्लासिज होती है काड का भी हम यूज़ करते हुए क्लैप्स के लिए बड़ा बड़ा सुना सकते हैं चलें वह भी इसी वीडियो में मैं बता दिता हूं आपको वह किस तरह से करना जी चलें यहां पर आती है यहां पर आकर नीचे काम करते हैं यहां पर मैं एक डिव टैग बनाता हूं इसके क्लास होगी काड ओके यहां पर आकर आप काड में क्या होता है हेडर भी हो सकता है बाड़ी भी होती है तो यहां पर मैं एक और डिव बनाता हूं और इसकी क्लास रखते हैं बाड़ी, ओके जी, यहां पर मैं आब आके ना, इस कार्ड में, इसको मैं सेव कर देते हैं, इसको मैं सेव कर देते हैं, यह देखें कार्ड, ठीक हो गया, ओके जी, यहां पर आके, मैं यहां पर एक ना, इस टैक के जरीए, इस टैक, सी, ओ, सी ओ लिए मनदए क्लैप्स वन, ओके इसका क्लैप्स वन जो है ना, यहां पर देते हैं के, यहां पर आके, पी टैक के जरीए, यहां लिखते हैं, कि इससे सीव करते हैं, यहां पर आके रिफरेश करते हैं, यह देखें जी, ऑगे जिस तासे यहां पर हमने दिया था यह तो यहां पर भी हमें देना पड़ेगा ओकी यहां पर इसका यह पर दिया हुए है यहां पर लिक लेते हैं ID ID रखता है Hashtag CO1 इसको मैंने Save किया यहाँ पर Refresh करते हैं यहाँ पर अभी Show नहीं हो रहा ज़र ज़र से बात है अभी यहाँ पर मैं Class लगा देता हूं Class B.T.N. इसको मैं Save करता हूं यहाँ पर Refresh करते हैं यहाँ पर मैं क्लिक करता हूं ती बन लिख देता हूं इसको मैं इसको सेव करते हैं रिफ्रेश करते हैं जी यह देखें जी अगर प्राइम्री लगाना चाहें तो प्राइम्री लगा सकते हैं बी टीन प्राइम्री लगाना चाहें तो लगा सकते हैं जी चले अब यही रहाने देना चाहता हूं BTN इसको मैं सेव करता हूं रिफ्रेश करते हैं ठीक हो गया चले रिख देती है क्योंकि ओपर भी दिया था ना आपने यह देखें इसके लिए यहां पर भी देना पड़ेगा चलें इसको मैं आपको लैप्स कर दें यहां से चलें रहने दें इसे हमें हमें हैस्टैग सी ओ वन लिखना पड़ेगा आईडी में तो लिए यहां से हमने पकड़ना है ठीक हो गया वैसे यहां पर एच रैप देने की चायद जरूरत नहीं है क्योंकि हम इसे इसको पिक काल देंगे कि यहां बढ़ा कर रिफ्रेश करते हैं कि कॉलैप्स करने अब तो क्लैप्स करने करें अब डेगर डेटा भी एस टोगर कि यहां पर क्लैप्स करते हैं रिफ्रेश करते हैं यह आप देखे सकते हैं यह और एडी शो है ना ठीक है इसको मैं रीफ्रेश करता हूं तो यह देखें और एडी शो है हाइड नहीं है तो हाइड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर आगे इसलost आज से आप मज़ीद God वियरे को use करके मज़ीद बैतर बना सकते हैं कि इसमें मज़ीद classes वे-रा को use करके इसको और मज़ीद बेतर बना चाहें तो आप बना सकते हैं अमिद करता हम का यह वीडियो आपके लिए helpful, साबत हुई होगी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एलम की जिस पर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें Thank you so much for watching this video, take care Allah Hafiz